नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोग का यहाँ पे CDPO का प्रैक्टिस सेट दो तीन दिनों से नहीं चल पा रहा था, थोड़ा सा मोबाइल में दिक्कत आ गया था, इसकी वजह से प्रैक्टिस सेट रुका हुआ था, ठीक है। लेकिन अब थोड़ा सा सही हो गया है, इसकी वजह से आज से आपका वीडियो शुरू हो जाएगा। वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिएगा। आपको यहाँ पे क्वेश्चन सेट में आपको 75 क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके सिलेबस के हिसाब से हो जाता है। इसमें आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, तो पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं, उसको ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर वहां से आप ज्वाइन नहीं हो पाते हैं तो टेलीग्राम पे लिखिएगा gk with suraj, वहां से आप ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे पूरा बेहतर तरीके से। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। क्या है क्वेश्चन उसको आज हम देखते हैं शुरू से अंत तक, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, कहता है, पहला प्रश्न कहता है कि चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ पे आयोजित किया जाएगा। तो चौंतीसवां के बारे में पूछा गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी लॉस एंजलिस आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, ठीक है। लॉस एंजलिस आपका यहाँ पे ये हुआ होगा कब, तो याद रखिएगा दो हज़ार दो हज़ार अट्ठाईस में लॉस एंजलिस यानी अमेरिका में आयोजित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर टू कहता है, क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी हरियाणा। हरियाणा आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जल संरक्षण सुनिश्चित करने हेतु जल संरक्षण सुनिश्चित करने हेतु जल निधि लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन है। तो देश का पहला राज्य देखा जाए तो आपका यहाँ पे मेघालय हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। मेघालय सरकार ने पानी के इस्तेमाल और राज्य में जल स्रोतों के संरक्षण एवं सुरक्षा मुद्दे का समाधान करने के लिए यहाँ पे नीति का समझौता किया है। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के नए प्रमुख या फिर प्रबंधक निदेशक कौन बने हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए क्रिस्टलिना जॉर्जीवा आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, ए आपका उत्तर यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत ने किस देश के साथ तुर्गा पनबिजली परियोजना पर समझौता हस्ताक्षर किया है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, जापान। जापान आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए भारत और जापान के प्रतिनिधियों के बीच हाल ही में 1817 करोड़ रुपए, याद रखिएगा 1817 करोड़ रुपए के तुर्गा पनबिजली परियोजना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्टूबर 2020 में प्रधानमंत्री ने किस राज्य में किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत की है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी गुजरात राज्य में ये आपका योजना लागू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला ट्रांसशिपमेंट हब किस बंदरगाह पर विकसित किया जाएगा। तो ये जो किया जाएगा कोचिन आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, सातवें का ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट कहता है, इसको अच्छे से देखिएगा कि भारत में 2018 में जारी बाघों के लिए सर्वे को Guinness book of world record में जगह दी गई। इस सर्वे के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? चलिए बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एक और दो, यानी भारत में बाघों की कुल संख्या देखा जाए तो उनतीस सौ सड़सठ है। जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में सबसे अधिक बाघ है, तो आप ये पॉइंट अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। सत्ताईस जुलाई 2020 को नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिला डेल्टा रैंकिंग में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका उत्तर याद रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा बीजापुर। बीजापुर आपका सही उत्तर हो जाएगा। टोटल 112 जिलों में प्रथम स्थान हुआ है। मेघालय के रिभई तथा उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले को क्रमशः दूसरा व तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका दस कहता है कि चर्चा में रहे चाबहार रेल परियोजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें से देखा जाए तो आपका डी उत्तर हो जाएगा, एक दो तीन सही है, यानी यह रेलवे लाइन चाबहार पोर्ट को जाहेदान से जोड़ता है। यह भारत, ईरान तथा अफगानिस्तान के मध्य हुआ समझौता है। इस समझौते पर 2016 में हस्ताक्षर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संगठन की 75वीं वर्षगांठ पर डाक विभाग ने कितने मूल्य पर स्मारक डाक टिकट जारी किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पाँच। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 नहीं दिया गया है? तो ये नहीं दिया गया है किसको? तो रानी रामपाल को। याद रखिएगा पांच खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। पहला आपका Rohit Sharma cricket, Manika Batra table tennis, Vinesh Phogat कुश्ती, Rani Rampal hockey, Mariyappan T para athletics. तो पांचों को आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं, वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग हैं कौन? तो इसका उत्तर हो जाएगा गिरीश चंद्र मुर्मू हो जाएगा। वर्ष 2021 में आयोजित होने वाली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? तो ये सौंपा गया है भारत को। ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा चौदह का, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, इसका उत्तर आगे का क्या देखते हैं कि अमेरिका में होने वाले उपराष्ट्रपति के चुनाव में किस भारतीय महिला को उम्मीदवार के रूप में नामित किया गया है? तो ये नामित किया गया है कमला हैरिस को। ए बी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश परमाणु ऊर्जा संयंत्र का परिचालन करने वाला पहला अरब देश बन गया है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका सी उत्तर हो जाएगा यूएई, जिसकी क्षमता देखा जाए तो छप्पन सौ मेगावाट आपका यहाँ पे हो जाता है।
किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना की शुरुआत की गई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आपका यहाँ पे उत्तर हो जाता है। किस राज्य में स्थित खोनोमा गांव एशिया का पहला हरित गांव बन गया है? तो देखा जाए तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी नागालैंड। नागालैंड आपका राइट आंसर हो जाता है। यह गांव सतत विकास लक्ष्यों को अपनाने, अपनाते हुए पूरी तरह प्रदूषण मुक्त और हरित बन गया है। अगला है कि मानव पूंजी सूचकांक 2020 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी। यह विश्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है। इसमें प्रथम स्थान नॉर्वे को प्राप्त हुआ है। भारत का स्थान 116वां है और 2019 में भारत का स्थान 115वां था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। किस देश को जून 2021 तक के लिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के शासी निकाय का अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विश्व पर्यटन दिवस 2020 का थीम निम्न में से क्या है? तो इसका देखा जाए तो पर्यटन और जलवायु परिवर्तन हो जाएगा, आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाता है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2020 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका उत्तर केवल तीन हो जाएगा, यानी यह यूनिवर्सिटी गेम का द्वितीय संस्करण है, ये आपका गलत है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम प्रथम संस्करण का आयोजन भुवनेश्वर में किया गया था। इसमें पंजाब यूनिवर्सिटी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनवरी 2020 में किस देश को जी सेवेंटी सेवन की अध्यक्षता सौंपी गई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी गुयाना आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। मार्च 2020 में चापचार कूट महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मिजोरम। मिजोरम आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रही शेफाली वर्मा का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इनका नाम याद रखिएगा, शेफाली शर्मा जो है, सॉरी शेफाली वर्मा जो हैं क्रिकेट से संबंधित हैं। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। अगला है कि भारत का पैदल सेना यानी इन्फेंट्री संग्रहालय कहाँ पे खोला जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Indore. Indore correct answer हो जाता है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो भारत का स्थान देखा जाए तो नौवां स्थान रहा है। आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, युवा श्री अर्पण योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है?
बताइए इसका सही उत्तर 28 का क्या हो जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। देखिए राज्य के लगभग पचास हजार युवाओं के बेहतर रोजगार के अवसर प्रदान करने हेतु पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य में देश का पहला अपशिष्ट पोर्टल शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका तमिलनाडु हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि वर्तमान में दुनिया का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? चलिए बताइए। तो देखिए इसका उत्तर आप याद रखिएगा फुगाकू हो जाएगा। <clears throat> माफ़ कीजिएगा कि वर्तमान में जापान का फुगाकू सुपर कंप्यूटर दुनिया का सबसे तेज कंप्यूटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन सा एक ठंडा महासागरीय धारा नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अगुलहास। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शहर यूरोप की तेल राजधानी के रूप में जानी जाएगी या फिर जानी जाती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एबरडीन। एबरडीन आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। लाल सागर उदाहरण है किसका? तो लाल सागर देखा जाए तो किसका उदाहरण है बताइए, सिंपल है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी अक्षीय गर्त का यहाँ पे उत्तर हो जाता है। अगला है सूची वन और सूची टू को सुमेलित करके बताना है, तो आप भी अच्छे से मिला करके अच्छे से इसका आंसर कर पाएंगे। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो खार्तूम जो है ये नील नदी चला जाएगा, ठीक है, और ब्रेजाविले ये आपका चला जाएगा जैरे, राटरडैम ये आपका चला जाएगा राइन, और जो आपका पेरिस है सीन चला जाएगा। तो इस प्रकार से इसका उत्तर आपका यहाँ पे ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि ब्राज़ील में बड़े कॉफ़ी बागानों को कहा जाता है क्या? तो इसका उत्तर हो जाएगा फ्रेजेंडा कहा जाता है, डी उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा देश दुनिया में आयोडीन का प्रमुख उदाहरण है? तो राइट आंसर आपका चिली हो जाएगा, सी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में प्रजातियों की विविधता विविधता अपेक्षाकृत अधिक है? तो करेक्ट आंसर आपका प्रवाल भित्तियां हो जाएगा। आंसर आपका 37 का देखा जाए तो सी उत्तर हो जाता है। द्वितीय प्रदूषक निम्नलिखित में से कौन सा है? तो द्वितीय प्रदूषक पूछा गया है तो आप स्मॉग मारिएगा, ए आपका यहाँ पे 38 का देखा जाए तो उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है। नेक्स्ट है कि बिहार में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र पाए जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चार, चार आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा।
इसमें भी आपको आ, मिलान ही करके बताना है, एल्युमिनियम कंपनी और स्थान दिया गया है, ठीक है। तो बालको देखा जाए तो आपका चला जाएगा कोरबा, और हिंडा हिंडाल्को आपका चला जाएगा रेणुकूट। भारतीय एल्युमिनियम कंपनी जो है ये आपका चला जाएगा हीराकुंड, जो आपका बचता है नालको, तो ये आपका चला जाएगा कोरापुट। तो इस प्रकार से इसका मैच हो जाएगा। अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी हिमालय की तीनों श्रेणियों को काटती है? तो इसका उत्तर ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। हिमालय की तीनों श्रेणियों को काटने वाली एक नदी आपकी सिंधु और सतलज है, तो आप इनको याद रखिएगा, यानी एक से अधिक आपका यहाँ पे उत्तर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा तिलैया डैम कोनार नदी, ये आपका गलत है। तिलैया डैम बराकर नदी पर स्थित है, यहाँ पे बराकर नदी होना चाहिए था, ठीक है। आगे देखते हैं, बेसाल्टिक लावा के अपक्षय यानी अपक्षय के कारण भारत की निम्नलिखित में से किस मिट्टी का निर्माण हुआ है? तो नाम याद रखिएगा, रेगुर मिट्टी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, सी उत्तर आपका हो जाएगा, जिसे रेगुर मिट्टी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत की नदियों में मुख्य रूप से निम्नलिखित में से कौन सी जल निकासी पैटर्न पाया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ट्रेलिस। ट्रेलिस आपका करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाता है। विश्व में सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। न्यायिक सक्रियता की अवधारणा किस देश में उत्पन्न हुई और विकसित हुई? तो इसका हो जाएगा option D America. America right answer हो जाएगा। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा मैथिली, डोंगरी और बोडो एवं संथाली भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया है? तो सभी को याद होगा आपका बावनवां संविधान संशोधन हो जाएगा जो 2003 में किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य अपने पद से किसके द्वारा हटाया जा सकते हैं? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकते हैं। आंसर आपका यहाँ पे 48 का देखा जाए तो ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य की विधानसभा में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 332 राइट आंसर हो जाता है। किस अनुसूची के विषयों पर विधि बनाने का अधिकार संसद को है? तो इसका उत्तर देखा जाए तो आपका केवल एक और तीन हो जाएगा, संघ सूची और समवर्ती सूची।
मूलतः उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या कितनी निश्चित की गई है या फिर की गई थी? तो देखा जाए तो आठ आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश और सात अन्य न्यायाधीश होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद की स्थापना नहीं की गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार संसद विधि द्वारा किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन करती है, बशर्ते उस राज्य की विधान सभा ने इस आशय का संकल्प पारित किया हो। नेक्स्ट है कि राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित फजल अली आयोग का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था, देखा जाए तो उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन में। उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली आयोग का गठन किया गया था। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जिसमें प्रेस की स्वतंत्रता निहित की गई है? तो सभी को पता होगा अनुच्छेद 19 आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में निम्नलिखित में से कौन सूचीबद्ध नहीं है? पढ़िए, वीडियो रोक करके फिर आंसर करिए। तो इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक, ऑप्शन आपका ई उत्तर हो जाएगा। उपयुक्त देखा जाए तो भाग चार में दिए गए राज्यों के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला है छप्पन नंबर कहता है, इसको अच्छे से देखिएगा कि निम्न में से उन मूल अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को नहीं प्राप्त है। तो इसका उत्तर देखा जाए तो आपका सी उत्तर हो जाएगा दो तीन चार। केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, स्थान, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, लोक नियोजन के विषय के अवसर की क्षमता, अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण। तो इस प्रकार से इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला है कि निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों रहे हैं? तो इसका उत्तर याद रखिएगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। डॉक्टर कृष्ण हो जाएगा, उसके बाद वीवी गिरी हो जाएगा, वेंकट रमन आपका यहाँ पे उत्तर। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति शासन की घोषणा को मंजूरी देने वाले प्रस्ताव को संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित करने के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो इसका सही आंसर देखा जाए 58 का तो आपका साधारण बहुमत हो जाता है, ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, दसवीं अनुसूची के तहत दल बदल उपबंध के आधार पर लोकसभा के किसी सदस्य की निर्भरता के प्रश्न पर निर्णय लेने का अधिकार निम्न में से किसे है? तो ये देखा जाए तो उत्तर आपका लोकसभा अध्यक्ष को होता है।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन अपना पद धारण करते समय शपथ या फिर प्रतिज्ञा नहीं दे नहीं लेता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष आपका सही उत्तर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 61 कहता है कि निम्न में से कौन सा रेशेदार फसल नहीं है? तो राइट आंसर आपका मक्का हो जाएगा। मक्का रेशेदार फसल नहीं है और बाकी सभी जो फसल है जैसे कपास हो गया, जूट हो गया, मेस्टा हो गया, ये सब आपका रेशेदार फल के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से कौन राष्ट्रीय आय को व्यक्त करता है? तो राष्ट्रीय आय को देखा जाए तो आपका स्थिर बाजार मूल्य पर सकल घरेलू उत्पाद हो जाएगा, ये आपका सही आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 63 कहता है कि मानव विकास सूचकांक में निम्न में से कौन सा संकेतक शामिल नहीं किए जाते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, उपयुक्त में से कोई भी नहीं या फिर एक से अधिक हो जाएगा। देखिए मानव विकास सूचकांक मानव विकास की माप है। यूएनडीपी ने उन्नीस सौ नब्बे में प्रकाशित अपनी पहली मानव विकास रिपोर्ट में इसकी संकल्पना प्रस्तुत की थी। अगला है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन सी संस्था प्रकाशित करती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष सही आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 65, निम्न में से कौन सा क्षेत्र भारत में सर्वाधिक रोजगार प्रदान करता है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो ऑप्शन बी हो जाएगा, कृषि राइट आंसर हो जाता है। निम्न में से कौन सा सूचकांक संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी नहीं किया जाता है? तो आंसर देखा जाए तो आपका पर्यावरण गुणवत्ता सूचकांक हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाता है। निम्न में से किस उद्योग को सनराइजिंग उद्योग कहा जाता है? तो सनराइजिंग उद्योग पूछा गया है तो सूचना प्रौद्योगिकी हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाता है। भारत में कृषिगत वस्तुओं के विपणन हेतु निम्न में से कौन सा संगठन उत्तरदायी है? तो संगठन का नाम याद रखिएगा, नाफेड हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाता है। यदि आरबीआई द्वारा नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि की जाती है तो निम्न में से क्या प्रभाव होगा? तो इनमें से देखा जाए तो मुद्रा आपूर्ति में कमी होगी, आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाता है। वर्तमान में महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में देखा जाए तो 10 हो जाता है, आंसर आपका बी हो जाएगा। भेल, BPCL, CIL, GAIL, HPCL, LOCL, NTPC, ONGC, PGCIL, उसके बाद आपका दसवां सेल हो जाएगा।
लैंगिक जनन में आनुवांशिक विचरण कैसे होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। देखिए लैंगिक जनन में आनुवांशिक विचरण जीन के सम्मिश्रण से, क्रोमोजोम में बदलाव से, जीन मिश्रण में और क्रॉसिंग ओवर से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोलिथ है, हाइड्रोलिथ क्या है? तो हाइड्रोलिथ देखा जाए तो कैल्शियम हाइड्राइड है, आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाता है। निम्नलिखित कोशिका अंगों में किस अंग में न्यूक्लिक अम्ल नहीं पाया जाता है? तो न्यूक्लिक अम्ल पूछा गया है तो आपका जीवद्रव्य हो जाएगा। 73 का आंसर देखा जाए तो डी उत्तर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, परमाणुओं के बीच बंधों में निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? तो ऊर्जा का नाम याद रखिएगा, रासायनिक ऊर्जा हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 75, निम्नलिखित में से किस युग्म में आयन सम इलेक्ट्रॉनिक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप सभी लोगों का यहाँ पे 75 क्वेश्चन समाप्त हो गया है। अब बताइएगा कि 75 में से आपने कितना क्वेश्चन सही किया है। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से, तो वहाँ से आप पीडीएफ को ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आप सभी लोगों से।